मंत्री जमीर अहमद खान ने Waqf संपत्ति खाता अद्यतन पूरा करने के लिए समय सीमा तय की। Kalaburagi अल्पसंख्यक कल्याण, Waqf और आवास मंत्री B.J. Zameer Ahmed Khan ने अधिकारियों को अगले महीने के भीतर Kalaburagi और Yadgiri जिलों में Waqf संपत्तियों से संबंधित खाता अद्यतन पूरा करने के लिए समय सीमा तय की है। उन्होंने Kalaburagi में जिला आयुक्त कार्यालय में आयोजित Waqf विभाग की प्रगति समीक्षा बैठक के दौरान यह बात कही। वर्तमान में Kalaburagi जिले में राजस्व विभाग के तहत दो हजार पाँच सौ छियासठ मामले लंबित हैं। शहरी स्थानीय निकायों में पाँच सौ बहत्तर और आरडीपी कार्यालय में कई अन्य मामले लंबित हैं। यह काम कई वर्षों से विभिन्न कारणों से विलंबित है और मंत्री ने अधिकारियों को इसे प्राथमिकता के आधार पर पूरा करने का निर्देश दिया है। राज्य में एक लाख अस्सी हजार एकड़ Waqf संपत्ति है, जिसमें से पचासी हजार एकड़ पर अतिक्रमण है। Kalaburagi जिले में इक्कीस हजार चार सौ चालीस एकड़ Waqf भूमि है, जिसमें से तीन हजार छह सौ दस एकड़ पर अतिक्रमण है, जबकि Yadgiri जिले में छह हजार एक सौ चौरानबे एकड़ भूमि है, जिसमें से एक सौ तेईस एकड़ पर अतिक्रमण है। इन अतिक्रमणों को हटाने के लिए जिला अधिकारियों और पुलिस का सहयोग आवश्यक है, क्योंकि Waqf संपत्तियां मुस्लिम समुदाय की संपत्ति है। मंत्री ने इन संपत्तियों की सुरक्षा के लिए समन्वित प्रयासों के महत्व पर जोर दिया। बुधवार को Kalaburagi में Waqf अदालत में तीन सौ अड़सठ आवेदन प्राप्त हुए, जिनमें से एक सौ अतिक्रमण हटाने के लिए, पचपन कब्रिस्तान के अनुरोधों के लिए और दो सौ तेरह अन्य मुद्दों के लिए थे। इसी तरह Yadgiri में अस्सी दो आवेदन प्राप्त हुए, जिनमें से अड़तीस अतिक्रमण के लिए, तैंतीस कब्रिस्तानों के लिए और ग्यारह भूमि अनुमोदन और खाता अद्यतन से संबंधित थे। जिला अधिकारियों से इन मामलों को प्राथमिकता देने का आग्रह किया गया। कब्रिस्तान के अनुरोधों के संबंध में मंत्री जमीर अहमद खान ने जिला आयुक्तों को निर्देश दिया कि यदि मुस्लिम समुदाय की दफन जरूरतों के लिए सरकारी जमीन उपलब्ध नहीं है तो वे कब्रिस्तानों के लिए निजी जमीन खरीदे। Kalaburagi डीसीबी फौजिया तरन्नुम ने बताया कि कब्रिस्तान के लिए प्रस्तुत तेईस अनुरोधों में से दो को मंजूरी मिल गई है, जबकि बाकी विभागीय समीक्षा के अधीन है। बैठक में karnataka राज्य Waqf बोर्ड के अध्यक्ष के अनवर बादशाह, Yadgiri जिला आयुक्त बी सुशीला, Kalaburagi एसपी अडुरु श्रीनिवासुलू और दोनों जिलों के अल्पसंख्यक और Waqf विभागों के अन्य अधिकारी शामिल हुए।